नमस्कार दोस्तों कम से कम क्वाइटिटी के अंदर बैक के अंदर रखने की कोशिश करते हैं जैसे कि वहाँ पर पढ़ाई जाने वाली बुक्स, लंच बॉक्स, उसका पैंसल बॉक्स, उसके जरूरत का सारा समार और इसी के साथ साथ हम अपने बच्चे के हाथ में एक वाटर बॉटल भी देते हैं ताकि उसकी जरूरत की सारी चीज़े उसके पास हो इसलिए आईए जानते हैं आज के बच्चों के बैक के अंदर हमें कौन-कौन सी जरूरी चीज़े जरूर रखनी चाहिए टिफ नमबर वान जब भी हम छोटे शिशू का बैक तयार करते हैं तो उसके अंदर बच्चों का बैक तयार करने से बहुत ज्यादा सामाल भी रखा जाता है और उससे काफी ज्यादा सोच समझ कर भी हमें शिशू का बैक तयार करना पड़ता है जैसे कि अपने शिशू का बैग तयार कर रहे हैं तो उसके अंदर डाइपर्स रखना बिलकुल ना भूले जी हाँ बच्चे का डाइपर रास्ते में कभी भी और कहीं भी गिला हो सकता है इसलिए अपने बैग के अंदर डाइपर के बैग को रखना बिल्कुल भी ना भूलें टिप नमबर टू है शिशु का आहार बच्चा क्या खाना खाता है वो भी आपको बैग दे स्टोर करके रखना बहुत जरूरी है बैग के अंदर वही खाना रखिए जो कि आपके सफर के अनुसार लंबे समय तक चल सके और बच्चे का पेट आराम से भर भी सके टिप नमबर थ्री बच्चे के लिए दो से तीन चोड़ी कपड़े एक्स्ट्रा ले कर चलिए रास्ते में बच्चे को कुछ भी हो सकता है जैसे की उसे उल्टी हो सकती है या फिर वो अपने कपड़े बातरूम करके गंदा कर सकता है इसलिए आप सफर के दौरान दो से तीन चोड़ी एक्स्ट्रा कपड़े बच्चे के बैग में रख लीजिए टिप नमबर फोर गंदगी साफ करने के लिए भी कपड़ों का होना बहुत जरूरी है कई बार जब भी हम अपने बच्चे को दूद पिलाते हैं या फिर कोई अन्य खाना खिलाते हैं तो वो अकसर गिर जाता है और या फिर कई बार हमारे बच्चे गंदे भी हो जाते हैं इसलिए बच्चों की सफाई के लिए भी कपड़ों का होना बहुत जरूरी है टिप नमबर फाइफ है खिलों ने बच्चों को खिलोनों से बहुत ज़्यादा प्यार होता है इसलिए अपने बच्चे के फेवरेट सॉफ टॉइस बैक के अंदर लखना बिलकुल ना भूलिए और अपने पूरे बैक को अच्छे तरीके से तयार कर लिजे So friends, अगर आप अपने छोटे बच्चों को लेकर कहीं बाहर जा रही है तो बैक के अंदर ये सारी चीज़ों को हाऊना बहुत जरूरी है इस वीडियो को देखिए और अपने आपको पूरी तरीके से रेडी कर लिजे मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे